यह वीडियो उनके लिए है जो चाहते हैं कि अपने एंकोडर को ओसिलोस्कोप से चेक करें हाउ टू चेक इट यह समझ यह वन वी एसस का एक एक एंकोडर है यह होलो शाफ्ट एंकोडर है सर्वो मोटर में लगता है और इसका नंबर इच वान एस है होग 74 बोलते हैं इसको 1024 पलसे वन वी एसस तो अगर ऐसा एंकोडर आपको चेक करना हो कि यह खराब है चल रहा है तो मोटा मोटा पंदाजया लगा सकते हो बड़े अराम से कोई एक कोसिलोस्कोप ले लो सिंगल डबल अपने टू चैनल का यहां ग्राउंड लगा दो यह यूबी जो है यहां 10 वोल्ट दिया है और यह कह रहा है कि आपको देखो यहां इनकोट पावर बोल रहा है कि आपको 8-24 वोल्ट दे सकते हो तो मेरे पास एक DC पावर सप्लाई या प्रोग्राम में वह उससे हमने इसको दिया है 10 वोल्ट ठीक है तो 10 वोल्ट यहां दे दिया और पावर सप्लाई का ग्राउंड यहां दे दिया ठीक है यह नेगेटिव आ गया यहीं पर ही चैनल वन का जो नेगेटिव है वो यहां दे दिया है इसके साथ है और यह दोनों को कनेक्ट पो रहा है चैनल वन का प्रोब यहां है B पे और B बार पे ठीक है यह दोनों जब connect कर दें उसके बाद कुछ नहीं कर ना बस आपको यह encoder को गुमा के देखना है क्लोली गुमाईए और देखिए कि आपका feedback आ रहा है कि नहीं देखो यहां पर पुल्स आ रहा है फिर आपके पास management functions होते हैं आपके oscilloscope में आप इससे दूसरे पीक टू पीक देख सकते हैं पास cycles चेक कर सकते हैं इसका duty cycle चेक हो सकता है और फ्रिक्वेंसी चेक हो सकता है एक बार oscilloscope आगे तो कुछ भी हो सकता है तो आराम से आप इसको चेक करिए और खुद अपना decision लिजिए इनकोडर चल रहा है नहीं चल रहा है कोई और उल्जान है आपको यहां पर अंदाजिसे लग जाएगा सेम अभी जब बी चेक हो जाएं उसके बाद में shift to a आ फिर होमपस चेक कर लो यह तिनों चीज़ें चेक हो जाएंग यह थोड़ा मिलियम्स का यह भी देखो कि यह कितना एंपियर ड्रॉ करता है बस यह सब चीज़ें इससे आपके एंकोडर की health आप खुद एंशूर कर सकते हैं कि यह चल रहा है नहीं चल बिफोर बाइंगे न रिप्लेस्मेंट इनकेस आपको रिप्लेस्मेंट खरीदना हो हमारे पास आपको जबाब मिलेगा शुक्रिया